3年 E 組は。
僕らは殺し屋。ターゲットは先生。
えー、8本したままで構わないので、一滴は取ります。
हे गाइस तो आज हम बात करेंगे द मूवी assassination classroom के बारे में, जिसमें क्लास थ्री के सारे लूजर बच्चों को दी जाती है एक टास्क। टास्क ये है कि उन्हें अपने न्यू teacher कोरोसेंसे को मारना होगा, और वो भी तीन सौ पैंसठ दिनों के अंदर। कोरोसेंसे एक मिस्टिकल एलियन क्रीचर है, जिसने चाँद को 70% ऑलरेडी डिस्ट्रॉय कर दिया है, और एक साल बाद कोरोसेंसे का अगला टारगेट होने वाली है हमारी पृथ्वी। कोरोसेंसे को मारने के लिए गवर्नमेंट के काफ़ी सारे फील्ड मिशंस के बाद उन्होंने क्लास थ्री के ऊपर अपनी सारी उम्मीदें टिकाई हुई है और जो भी इसमें कामयाब होगा उसे मिलेंगे पूरे दस मिलियन येन। तो क्या ये इसमें कामयाब हो पाएंगे? चलिए देखते हैं। वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है तो बिना स्किप किए एंड तक बने रहे। Before starting a big thank you to everyone for all the love. ऐसे ही प्यार बरसाते रहे। Now with that said, बिना और बोर किए लेट्स बिगिन। कहानी शुरू होती है और हम देखते हैं मून को, जो कि पूरी तरह से तबाह हो चुकी है और इसके पीछे हाथ है एक मिस्टीरियस एलियन का। फिर हम कुनुगी गाँव का जूनियर हाई स्कूल के क्लास थ्री को देखते हैं। क्लास थ्री ई में स्कूल के सबसे लूजर बच्चों को भेज दिया जाता है, जिनका स्कूल के मुताबिक कोई भी फ्यूचर नहीं है, और पूरे स्कूल में teacher से लेकर सारे स्टूडेंट्स इनका मजाक उड़ाते हैं। यहाँ तक कि उन्हें तो स्कूल के अंदर class न देकर एक पहाड़ के नीचे के पुराने कमरे में पढ़ने के लिए छोड़ दिया गया है और उनका teacher है कोरोसेंसेई। कोरोसेंसेई एक मिस्टीरियस एलियन है जिसके बारे में किसी को कुछ भी नहीं पता। उसने चांद की ऐसी हालत कर दी थी और तीन सौ पैंसठ दिनों के बाद यानी कि नेक्स्ट ईयर मार्च में चांद की तरह अर्थ के भी टुकड़े करने का दावा करता है। कोरोसेंसे ने जापान से एक डील किया है कि एक साल के लिए वो क्लास थ्री का क्लास teacher बनेगा और इस वक्त के दौरान class के सभी बच्चे उसे एलिमिनेट करने की कोशिश करेंगे। एंड वो प्रॉमिस करता है कि इस वक्त के दौरान वो कभी भी अपने किसी स्टूडेंट को चोट नहीं पहुंचाएगा। यहाँ हम कारासुमा को देखते हैं, जो मिनिस्टर ऑफ डिफेंस का भेजा हुआ सबसे बेस्ट सोल्जर था और करेंटली क्लास थ्री का असिस्टेंट क्लास teacher है, जो उन्हें ट्रेन करने के लिए आया था। कारासुमा सारे स्टूडेंट्स को क्लियरली एक्सप्लेन करता है कि उनका काम है कोरोसेंसे का खात्मा। कोरोसेंसे को मारना इतना आसान काम नहीं है। उसके पास बहुत सारे सुपर स्ट्रेंथ और एबिलिटीज़ हैं और उसकी टॉप स्पीड है Mach twenty, that is twenty four thousand six hundred and ninety six kilometre per hour. अगर कोरोसेंसे चाहे तो अर्थ को डिस्ट्रॉय करके उसके तबाह होने से पहले ही भाग सकता है और गवर्नमेंट उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगी। कोरोसेंसे को मारने के लिए मिनिस्टर ऑफ डिफेंस ने स्पेशली मेड बीबी बुलेट्स और चाकू बनाई है, जो इंसानों के लिए तो बिल्कुल भी हानिकारक नहीं है, लेकिन कोरोसेंसे के लिए बहुत ही घातक हैं। कोरोसेंसे बीबी बुलेट से अपनी एक टेंटिकल को शूट कर लेता है, जिससे वो कट कर अलग हो जाती है और सभी स्टूडेंट्स ये देखकर बहुत ही घबरा जाते हैं। लेकिन यहाँ पर हमें उसके एक और एबिलिटी के बारे में पता चलता है एंड वो है रिजनरेशन। उसकी टेंटिकल कुछ ही सेकंड्स में फिर से रिग्रो हो जाती है, मगर इसका साइड इफेक्ट ये है कि इससे कोरोसेंसे की स्पीड घट जाती है, यानी कि जितनी बार भी वो इस एबिलिटी का यूज़ करेगा उसकी स्पीड उतनी ही ज़्यादा स्लो होती जाएगी। इस पहली मुलाकात के बाद अब हर class में पढ़ाई के साथ साथ ये सभी कोरोसेंसे को एसेसिनेट करने में बिजी हैं।
फर्दर गवर्नमेंट ने एक हॉट एसेसिन एरेना एलाविक को भी इस टास्क के लिए हायर किया है, जो करेंटली थ्री की इंग्लिश teacher है। और इस तरह शुरू होती है क्लास थ्री के स्टूडेंट ऑफ ASSASINATION CLASSROOM का सफ़र। वेल साउंड्स इंटरेस्टिंग, काश मैं भी इस क्लास में शामिल हो पाता। एनीवेज बैक टू स्टोरी। इसके बाद हम Nagisa नाम के एक स्टूडेंट को देखते हैं जो हमेशा ही अपनी डायरी में कोरोसेंसेई के बारे में नोट्स बनाता है। Nagisa को उसके क्लास के तीन और बच्चे अपने किसी प्लान में शामिल होने के लिए कन्विंस करते हैं। क्लास शुरू होते ही Nagisa अपनी जगह से उठकर कोरोसेंसेई के पास जाता है और एक चाकू से उस पर अटैक कर देता है। कोरोसेंसेई नाइफ को तो पकड़ लेता है, लेकिन करीब से देखने पर उसे Nagisa के चेस्ट पर बीबी बुलेट से लोडेड एक ग्रेनेड दिखती है। ग्रेनेड ब्लास्ट हो जाती है और वो तीन लड़के इस बात पर खुश हो रहे थे कि अब वो दस बिलियन उनके हुए। Nagisa जो कि ज़मीन पर पड़ा हुआ था किसी ऑक्टोपस की स्किन जैसी कवरिंग से लिपटा हुआ था एंड इसी वजह से Nagisa ग्रेनेड के फटने के बावजूद भी जिंदा था। ये कवरिंग दरअसल कोरोसेंसेई की स्किन थी जो वो हर महीने शेड करता है। इस ब्लास्ट से Nagisa को बचाने के लिए कोरोसेंसेई ने ऐसा किया था और खुद छत पर जा चुका था। बच्चों के ऐसी हरकत पर कोरोसेंसेई बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और अपनी सुपर स्पीड से कहीं जाकर वापस आता है। उसके हाथ में उन तीन बच्चों के घर के नेम प्लेट्स थे। कोरोसेंसेई उन्हें वार्न करता है कि वादे के मुताबिक उन्हें तो कुछ भी नहीं करेगा, लेकिन उनके किसी अपने को चोट पहुंचा सकता है या हो सकता है कि सिर्फ उन्हें छोड़कर वो पूरी दुनिया के सभी इंसानों को मार डाले। दोपहर ड्रिल पीरियड में कुरोसामा देखता है कि कोरोसेंसेई बच्चों की लगाई हुई एक एडल्ट मैगजीन के बेसिक ट्रैप में फंस गया है, जिसे अब सब लोग मिलकर शूट करने की कोशिश कर रहे हैं। अब यहाँ पर एक न्यू स्टूडेंट karma आता है जो क्लास थ्री को ज्वाइन करने वाला है। karma स्कूल के एलिट टॉपर स्टूडेंट्स में से एक है, लेकिन उसकी वायलेंट फाइट्स की वजह से स्कूल ने उसे भी इस क्लास में ट्रांसफर कर दिया है। हाथ मिलाने के लिए karma अपना हाथ आगे बढ़ाता है। कोरोसेंसेई के हैंडशेक करते ही उसके टेंटिकल्स पर पंक्चर वुंड हो जाते हैं, क्योंकि karma ने अपने हाथ पर उस स्पेशल चाकू के कुछ पार्ट चिपकाए हुए थे। इससे हमें ये पता चलता है कि karma सच में एक बहुत ही ब्रिलियंट स्टूडेंट है, क्योंकि अभी तक कोरोसेंसेई को किसी ने खरोच भी पहुंचा पाने में सक्सेसफुल नहीं था। karma अलग-अलग तरीकों से कोरोसेंसेई को डिफीट करने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन हर बार उसका प्लान फेल हो जाता है। अब एक दिन पहाड़ी के चोटी के पास बैठा हुआ karma Nagisa से कोरोसेंसेई के बारे में उसका ओपिनियन पूछता है। यहाँ हमें पता चलता है कि karma जिस एलिट क्लास में था उसके क्लास teacher से उसकी काफ़ी क्लोज बॉन्डिंग थी and used to see him as an idol, जो उसे बहुत ही सपोर्ट करते थे। एक दिन karma अपने एलिट क्लास के बच्चों को क्लास ई के एक स्टूडेंट को फिजिकली हेरस करते हुए देखता है एंड उसे बचाने के लिए उनसे फाइट करता है। दैट मीन्स karma एक गुड किड है, लेकिन उसके क्लास teacher उसका सपोर्ट नहीं करते, इसीलिए वो टीचर्स पर से अब अपना ट्रस्ट खो चुका है। जब कोरोसेंसेई यहाँ पर आता है, karma कहता है कि क्या एक स्टूडेंट के लिए वो अपनी जान दांव पे लगाएंगे और फिर एक गन निकाल कर खाई में कूद जाता है। कोरोसेंसेई के पास दो चॉइसेस थी, या तो karma को बचाकर उसकी गोली खाए या फिर उसे मरने के लिए छोड़ दे। कोरोसेंसेई अपनी सुपर स्पीड से जल्दी नीचे जाकर खुद को एक स्टिकी वेब बना लेता है और karma को बचा लेता है। इस इंसिडेंट के बाद karma अब कोरोसेंसेई को एक रियल teacher के रूप में एक्नॉलेज करता है, जो अपने स्टूडेंट्स के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। मून डिस्ट्रक्शन के हादसे को पूरे दो महीने बीत चुके हैं, लेकिन गवर्नमेंट अभी तक कोरोसेंसेई को रोकने में सक्सेसफुल नहीं हो पाई है। दुनिया भर के देशों ने ये जिम्मेदारी जापान को सौंपी ज़रूर थी, लेकिन हर दूसरे दिन कोई ना कोई कंट्री कोरोसेंसेई को न्यूट्रल यानी कि ख़त्म करने के लिए बैलिस्टिक मिसाइल जापान पर लॉन्च कर देते हैं, लेकिन कोरोसेंसेई हर उस मिसाइल को डिस्ट्रॉय कर लेता है, यानी कि जिस क्रीचर को जापान मारने में लगा हुआ है वही उन्हें अब दूसरे देशों से प्रोटेक्ट कर रहा है।
मिलिट्री चीफ कुरोसामा से कहता है कि क्लास ई के बच्चे अभी तक पूरी तरह से तैयार नहीं हुए हैं, इसीलिए वो एक नए ट्रांसफर स्टूडेंट को कल वहाँ पर भेजेंगे। ये स्टूडेंट दरअसल कोई इंसान नहीं था, रित्सु एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रोबो है जिसे स्पेशली कोरोसेंसे के एबिलिटीज़ को काउंटर करने के लिए बनाया गया है। class शुरू होते ही रित्सु कोरोसेंसे पर बीबी बुलेट्स की बौछार कर देती है, लेकिन नॉट सो सरप्राइजिंगली कोरोसेंसे को इससे ज़्यादा कुछ खास फर्क नहीं पड़ता। रित्सु के कंटिन्यूस ASSASINATION अटेम्प्ट से बाकी बच्चे बहुत ही गुस्सा थे क्योंकि इससे उन्हें बहुत ही प्रॉब्लम हो रही थी, इसलिए वो रित्सु को एक चेन से बांध देते हैं। कोरोसेंसे रित्सु को अब समझाते हैं कि उसे पहले class में सबसे दोस्ती करनी चाहिए और तब अगर मिलकर वो सब उसे मारने की कोशिश करेंगे तब सक्सेस रेट बहुत बढ़ जाएगी। नेक्स्ट डे सभी बच्चों के फ़ोन पर एक नोटिफिकेशन पॉप कर दी है जो कि चेक करने पर रित्सु थी, जो एक ऐप बनकर सबकी फ़ोन में एंटर कर गई थी ताकि वो सबसे फ्रेंडशिप कर पाए। एंड ऐसा ही होता है, सभी अब रित्सु से काफ़ी खुश थे। हैप्पीली class स्टार्ट हो चुकी थी और अचानक छत तोड़कर एक न्यू किड class में एंटर करता है। इस स्टूडेंट का नाम है इतोना, जो बस बार बार एक ही बात दोहरा रहा था कि वो सबसे स्ट्रॉन्ग है। पूरी सिचुएशन को एनालाइज कर पाए इससे पहले ही दरवाज़ा खोलते हुए वाइट हैजर्ड सूट पहना हुआ एक आदमी class के अंदर आता है। खुद को ये एस शीरो इंट्रोड्यूस करता है जो इतोना का मेंटोर है। इतोना सेज कि वो कोरोसेंसे का ब्रदर बाय ब्लड है और उसे आज class के बाद मारकर ये प्रूव कर देगा कि he is more stronger. Class खत्म होने के बाद इतोना कोरोसेंसे से रिंग डुएल का चैलेंज करता है और हम यहाँ पर देखते हैं कि इतोना के पास भी वही सेम टेंटिकल्स हैं। ये देखकर कोरोसेंसे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और उसे पूछता है कि उसे टेंटिकल्स कहाँ से मिली। फाइट स्टार्ट होते ही इतोना कोरोसेंसे पर भारी पड़ता है, लेकिन कोरोसेंसे आखिर में बीवी नाइफ से इतोना के टेंटिकल्स को डैमेज कर देता है। अब क्योंकि इतोना के पावर्स कोरोसेंसे की पावर से मैच करती हैं तो जिस चीज़ से कोरोसेंसे को चोट लग सकती है then same goes for Itona. Korosensei उसे रिंग से बाहर फेंक कर फाइट जीत जाता है और उसे क्लास थ्री ज्वाइन करने की एडवाइस करता है, जिससे इतोना और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बन पाए। बेहोश इतोना को शीरो उठाकर वापस चले जाता है और जाने से पहले ही वॉन्स कि जल्दी वो यहाँ पर वापस जरूर आएगा। घर लौटने से पहले स्टूडेंट्स कोरोसेंसे से उसकी इस क्लास ई में आने की रीज़न पूछते हैं। कोरोसेंसे कहता है कि एक प्रॉमिस है जो मैंने किसी से किया है। फर्दर पूछने पर वो उन्हें कुछ भी बताने से मना कर देता है क्योंकि मार्च में जब वो अर्थ को डिस्ट्रॉय कर देगा तो ये सब कुछ मैटर नहीं करेगा। तो अगर उन्हें ये जानना है कि उसने ये प्रॉमिस किससे किया है तो उन्हें मार्च से पहले ही उसे मारना होगा। स्टूडेंट्स ये सुनकर बहुत ही डिसअपॉइंटेड हो जाते हैं क्योंकि कोरोसेंसे को मार पाना उन्हें पॉसिबल नहीं लग रहा था। कोरोसेंसे एक असैसिनेशन ट्रेनिंग कैंप का आइडिया शेयर करता है जिसमें पूरे वीकेंड सारे बच्चे स्कूल में उसके साथ ट्रेनिंग करेंगे, जिससे उनकी सक्सेस की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा बढ़ जाएगी। कोरोसेंसे नो डाउट एक बहुत ही एक्सलेंट teacher है जो पूरे साठ बच्चों को एक ही मोमेंट पे at the same time yet individually पढ़ा सकता है विद his super speed. रात होने पर कारासुमा सारे बच्चों के स्किल और पॉइंट्स एनालाइज कर रहा था, जहां पर जब उसे Nagisa के बारे में रिपोर्ट बनाने की बारी आती है उसे बहुत ही स्पेशली स्किल्ड एसेसिन का टैग देता है। दूसरी ओर सब लड़कियां कोरोसेंसे से उसकी लव लाइफ के बारे में बताने के लिए इंसिस्ट करती हैं। यहाँ से भागकर वो कारासुमा के पास आ जाता है जो इस सोच पर भी हंसता है कि कोरोसेंसे की भी कोई लव लाइफ हो सकती है, जिस पर कोरोसेंसे कहता है कि उसके पास भी अपनी लव लाइफ की ढेर सारी स्टोरीज हैं जब वो इंसान हुआ करता था। नाउ इससे हमें ये पता चलता है कि कोरोसेंसे हमेशा से ऐसा एक एलियन नहीं था। आज से चार महीने पहले वो एक इंसान हुआ करता था और हम एक फ्लैशबैक देखते हैं जिसमें एक लड़की कोरोसेंसे के टेंटिकल्स में अपनी आखिरी सांसें ले रही थी। कौन थी ये लड़की, जानने के लिए लेट्स कंटिन्यू।
बच्चों में ज़्यादा इंप्रूवमेंट्स ना होने के कारण गवर्नमेंट ने कारासुमा को रिप्लेस करने के लिए एक दूसरे सोल्जर तकाओका को भेजा है। तकाओका पहले तो सभी स्टूडेंट से बहुत ही फ्रेंडली होता है और अपनी साइड कर लेता है, लेकिन इरीना से हमें पता चलता है कि तकाओका एक बहुत ही अच्छा सोल्जर जरूर था, लेकिन उसके ट्रेन करने का तरीका बहुत ही ब्रूटल और रूथलेस है। ट्रेनिंग करते वक्त एक लड़की थकान से गिर जाती है और तकाओका से कहती है कि उससे ये नहीं होगा और उसे थोड़े आराम की ज़रूरत है। अब तक फ्रेंडली एक्ट कर रहा तकाओका सडनली बहुत ही वायलेंट हो जाता है और उस लड़की को पंच करने जा रहा था। कारासुमा आकर उसे यहाँ पर रोक लेता है। तकाओका जिसे कारासुमा से पर्सनली बहुत ही नफरत थी, उससे कहता है कि तुम अपने किसी बेस्ट स्टूडेंट को मेरे साथ लड़ने के लिए भेजो। अगर वो चाकू से एक भी बार मुझ पर कनेक्ट कर पाया तो मैं यहाँ से हार मानकर चला जाऊँगा, लेकिन शर्त यह है कि उन्हें असली चाकू यूज़ करना होगा। कुरोसामा सब बच्चों में से Nagisa को चूज़ करता है, जिस पर Nagisa खुद भी शौक था। सारे बच्चे Nagisa को फाइट करने से मना करते हैं, लेकिन Nagisa के दिमाग में एक बहुत ही अजीब थॉट आती है कि मुझे उससे लड़ना नहीं है, मुझे तो बस उसे मारना है। चाकू लिए वो एक स्माइल के साथ तकाओका के पास जाता है और उसके गले पर चाकू रख के उसे गिरा देता है। तकाओका जो इस बात से अनजान कि अभी जस्ट हुआ क्या था, अपनी हार मानने से मना कर देता है और Nagisa को एक रीमैच के लिए दोबारा चैलेंज करता है। Nagisa फाइट करने से मना कर देता है ये कहते हुए कि वो जानता है कि इस बार वो नहीं जीत पाएगा। इंसल्टेड और फ्रस्ट्रेटेड तकाओका यहाँ से चले जाता है। सभी स्टूडेंट्स Nagisa के इस कामयाबी पर बहुत ही खुश थे। कोरोसेंसेई कुरोसामा से Nagisa के असैसिनेशन के नेचुरल टैलेंट को लेकर अपनी ओपिनियन शेयर करता है, जिस पर कुरोसामा कहता है कि देखने में Nagisa भले ही वीक हो, लेकिन उसमें एक एसेसिन बनने की फॉर्मिडेबल टैलेंट है। ये बात तकाओका को पता नहीं थी और इसलिए उसने अपनी गार्ड डाउन कर ली थी। नेक्स्ट डे तेज़ बारिश हो रही थी, जिससे कोरोसेंसेई बहुत ही इरिटेटेड है, बिकॉज पानी उसकी कमजोरियों में से एक है। पानी उसकी बॉडी को टच करते ही वो स्वेल करने लगता है और ये बात Nagisa अपने नोट्स में लिख लेता है। क्लास ओवर होने पर सभी स्टूडेंट सैड हो जाते हैं, क्योंकि लाइक द रेस्ट उन्हें भी यही लगता है कि वो सभी लूजर्स हैं और पढ़ाई लिखाई से उनका कुछ नहीं होगा। लेकिन अगर उन्होंने किसी तरह कोरोसेंसेई को मार डाला तो रिवॉर्ड मनी से उनकी लाइफ सेटल हो जाएगी। ये बात सुनकर कोरोसेंसेई सभी को स्कूल यार्ड में गैदर होने के लिए कहता है और इरीना से पूछता है कि अगर तुम मुझे मारने आओगी तो क्या तुम बस एक ही प्लान बनाकर आओगी, और कारासुमा क्या तुम नाइफ से अटैक करोगे तो बस पहला वार इंपॉर्टेंट है। जिस पर ये दोनों कहते हैं कि नहीं, एक एसेसिन को हमेशा एक दूसरे प्लान और एक सेकंड चाकू रेडी रखना चाहिए। कोरोसेंसेई कहता है कि ठीक इसी तरह तुम सारे बच्चों को भी एक दूसरा प्लान रेडी रखना होगा। क्या होगा अगर मुझे तुमसे पहले किसी ने मार दिया, या फिर क्या होगा अगर मैं क्लास छोड़कर चला जाऊं, इसलिए तुम सबको पढ़ाई पर भी ध्यान देना चाहिए। जिसके बाद वो स्पेस में जाकर एक सैटेलाइट स्कूल यार्ड में क्रैश कर देता है। मैं एक सुपरफिशियल क्रीचर हूँ जो अर्थ को किसी भी पल वाइप कर सकता हूँ, इसलिए अगर तुम लोग मुझे एक दूसरी नाइफ शो नहीं करते जिस पे तुम्हारी लाइफ डिपेंड करती हो, तब तक तुम में से कोई भी एसेसिन कहलाने के लायक नहीं है। आने वाले एंटम एग्जाम्स में स्टूडेंट को अच्छे मार्क लाने के लिए मोटिवेट करते हुए कोरोसेंसेई उनसे एक डील करता है। जो कोई स्टूडेंट आने वाले किसी भी एग्जाम में टॉप करेगा वो मेरी एक टेंटिकल को शूट कर सकता है, इससे मेरी स्पीड कम हो जाएगी और तुम सबके मुझे मार पाने के चांसेस और भी बढ़ जाएंगी। सभी बच्चे मन लगाकर पढ़ाई में लग जाते हैं और कोरोसेंसेई उन सबकी इसमें मदद करता है, यहाँ तक कि वो हर स्टूडेंट को पर्सनली उड़ाते हुए वर्ल्ड टूर भी करा देता है। आई मीन वाओ, प्रैक्टिकल्स हो तो ऐसी।
एग्जाम रिजल्ट्स आने पर पता चलता है कि क्लास के छः बच्चों ने टॉप किया है, यानी कि कोरोसेंसे के पूरे छः टेंटिकल्स कटने वाले हैं एज पर डील। सभी स्टूडेंट्स एक डेट फिक्स करते हैं जिस दिन वो सब अपनी इस फाइनल मिशन को अंजाम देंगे और लग पड़ते हैं उसकी प्रिपरेशन में। फाइनली वो दिन आ चुका था जब डील के मुताबिक कोरोसेंसे को यार्ड में क्रैश सैटेलाइट से बांधकर स्टूडेंट्स उसके टेंटिकल को शूट कर देते हैं और फिर हर तरफ से उस पर पानी की बौछार करके उसे एलिमिनेट करने के लिए उस पर गोली चला देते हैं। गोली हिट करते ही एक तेज़ ब्लास्ट होती है और कोरोसेंसे गायब हो जाता है। देखने पर कोरोसेंसे अब एक हार्ड क्रिस्टल ग्लास के अंदर चला गया था, जो कि उसका फाइनल या यूँ कहे कि अल्टीमेट डिफेंस है, जो 24 घंटों तक ऐसा ही रहने वाला था। थोड़ी देर बाद सभी स्टूडेंट्स एक एक करके बेहोश होने लगते हैं। यहाँ पर तकाओका आता है और उनसे कहता है कि उसने पानी में एक वायरस मिला दिया है, जिसका इलाज ना करने पर तुम लोग तीन दिन में मारे जाओगे और सिर्फ मेरे पास ही इसका एंटीडोट है। तकाओका Nagisa से ऑफर करता है एंटीडोट के बदले कोरोसेंसे। आगे का कुछ प्लान सोच पाएँ इससे पहले गाड़ी में छिपा हुआ इतोना भी बाहर आकर सब पर हमला करने लगता है। karma यहाँ पर आकर Nagisa और कोरोसेंसे को लेकर बचते हुए भाग जाते हैं। भागते हुए दोनों एक ऊंची टावर पर चढ़ जाते हैं, लेकिन इतोना यहाँ पर भी उनका पीछा नहीं छोड़ता। दरअसल ये दोनों थोड़ा वक्त बर्बाद कर रहे थे। जल्दी तेज़ बारिश होने लगती है जिससे इतोना के टेंटिकल्स कमज़ोर पड़ने लगते हैं। अब Nagisa एक चाकू से उन्हें काट कर खुद को बचा लेते हैं। ये इनका सेकंड प्लान था। उन्हें पहले से ही मालूम था कि आज बारिश होने वाली थी और इसीलिए इन लोगों ने अपने मिशन के लिए आज का दिन चुना था। हालांकि कोरोसेंसे पर इसका इस्तेमाल किया जाना था, लेकिन इस बैकअप प्लान की वजह से अब वो सेफ थे। तो दोस्तों, हमें एक बैकअप प्लान तो होना ही चाहिए। यहाँ से Nagisa वापस स्कूल आता है जहाँ पर तकाओका उसका इंतजार कर रहा था। वो Nagisa से कोरोसेंसे को उसे सौंप देने के लिए कहता है। पीछे से सारे बच्चे जो अब बिल्कुल ठीक हो चुके थे आकर तकाओका को घेर लेते हैं। दो स्टूडेंट्स ओकुदा और रित्सु ने मिलकर वायरस का एंटीडोट बना लिया था, जिससे सब बच्चे अब ठीक थे और सब अब मिलकर तकाओका और उसके आदमियों को हरा देते हैं। इसके बाद मिलिट्री आकर कोरोसेंसे को अपने साथ एलिमिनेट करने के लिए ले जाती है। मिलिट्री हेडक्वार्टर्स में बैठे सभी स्टूडेंट स्क्रीन पर कोरोसेंसे को देख रहे थे, जिसे गवर्नमेंट ने एक शेल्टर चैम्बर में एंटी बीबी बुलेट्स भर के मारने का डिसाइड किया था। इससे होगा ये कि जैसे ही कोरोसेंसे अपने ओरिजिनल फॉर्म में वापस आएगा, बीबी बुलेट्स के कांटेक्ट में आते ही वो एक्सप्लोड कर जाएगा। टैंक भरने की प्रोसेस शुरू होती है और अपने आखिरी पलों में कोरोसेंसे अपने स्टूडेंट से कहता है कि वो बहुत ही खुश है। एक teacher के लिए अपने बच्चों को काबिल बनते देख जो खुशी मिलती है उससे ज़्यादा और किसी भी चीज़ से नहीं होती है। मैं खुश हूँ कि मैं तुम्हारा teacher बन सका। एंड बूम, टैंक एक्सप्लोड कर जाती है। सभी कोरोसेंसे के जाने से बहुत ही दुखी थे। आंसू से भरे उनकी आंखों में एक चमक आ जाती है जब पीछे उन्हें कोरोसेंसे उनके साथ रोता दिखता है। और क्लास थ्री के अपनी teacher के असैसिनेशन का ये किस्सा फिर से कंटिन्यू होती है। एंड सीन में हम फिर से शीरो को देखते हैं और उसी फ्लैशबैक में चले जाते हैं, जहां पर अपनी आखिरी सांसें लेती ये लड़की कोरोसेंसे से वादा करने को कहती है कि वो क्लास थ्री के बच्चों का teacher बन के उनका ख्याल रखेगा। एंड इसी के साथ movie ends. I am sure कि आपके पास बहुत सारी क्वेश्चंस होंगे कि लड़की कौन है, कोरोसेंसे अगर इंसान था तो उसके साथ ऐसा क्या हुआ कि वो एक एलियन बन गया, एंड शीरो कौन है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। वेल, सब कुछ कवर कर पाना तो मुश्किल है, लेकिन अभी के लिए ये क्वेश्चंस क्लियर कर देता हूँ। Long story in short, Korosensei जब एक इंसान हुआ करता था वो एक बहुत बड़ा किलर यानी कि एसेसिन था, जिसे लोगों ने नाम दिया था गॉड ऑफ डेथ।
कोरोसेंसे को सीरो ने कैप्चर कर लिया था और उस पर बहुत सारे एक्सपेरिमेंट करने के बाद वो अब ऐसा बन गया है। इस लड़के का नाम आगोरी युकिमुरा है, जो शीरो की गर्लफ्रेंड हुआ करती थी, जिसे शीरो बहुत ही एब्यूज़ करता। लैब में ह्यूमन कोरोसेंसे की मुलाकात युकिमुरा से होती है और दोनों में एक स्पेशल बॉन्ड क्रिएट हो जाती है। ह्यूमन से एलियन बनने के एक्सपेरिमेंट से लैब में एक बहुत बड़ा एक्सप्लोजन हो गया था, जिसमें युकिमुरा की मौत हो जाती है। मरने से पहले युकिमुरा ने कोरोसेंसे से ही प्रॉमिस करवाया था कि उन बच्चों का ख्याल रखेगा। एंड दैट्स इट. जाने से पहले प्लीज़ लाइक द वीडियो, क्योंकि आपके लिए छोटा सा क्लिक मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है। चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार दिखाना ना भूलें और लगे तो बेल आइकन को भी ऑल पर कर ले ताकि आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। This is movie in short, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।